नमस्कार, मैं हूँ तोरल और आप देख रहे हैं Tatkal News Live. Tesla Inc के मालिक Elon Musk ने सोमवार को कहा है कि वह Twitter के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के तौर पर काम करेंगे। Elon Musk ने हाल ही में Twitter को 44 बिलियन में खरीदा है। राइटर्स की खबर के अनुसार वॉल स्ट्रीट के जानकारों का कहना है कि यह एक ऐसा कदम है जिसके कारण दुनिया के सबसे अमीर अरबपति और भी व्यस्त हो जाएंगे और उनके पास एक साथ करने को बहुत कुछ रहेगा। Elon Musk एक रॉकेट कंपनी स्पेसएक्स भी चलाते हैं। उनके पास ब्रेन चिप स्टार्टअप न्यूरालिंक और टनल बनाने वाली कंपनी the bearing company की भी जिम्मेदारी है। Elon Musk ने पिछले हफ्ते Twitter के पिछले CEO पराग अग्रवाल और वरिष्ठ अधिकारियों को नौकरी से निकाल दिया था। जब से Elon Musk ने अप्रैल में Twitter खरीदने का प्रयास शुरू किया था, तब से उनका एक तिहाई मूल्य कम हो चुका है। इसी समय बेंचमार्क्स S and P 500 index कंपनियों के मूल्य में लगभग 12% की गिरावट आई। Elon Musk ने इससे पहले अपने Twitter बायो में चीफ ट्विस्ट जोड़ा था। इससे उनकी योजना के बारे में कयास लगाने शुरू हो गए थे। Twitter ने सोमवार को इस बारे में कोई टिप्पणी करने से मना कर दिया था कि Elon Musk कितने लंबे समय तक Twitter के CEO रह सकते हैं या कि वो किसी और की नियुक्ति करेंगे। सोमवार को एक और फाइलिंग में मस्क ने बताया कि वो अब कंपनी खरीदे जाने के बाद Twitter को अकेले डायरेक्टर बने रहेंगे। Elon Musk ने अपनी फाइलिंग में बताया कि यह लोग जो मर्जर से पूर्व Twitter के डायरेक्टर थे, Bret Taylor, Parag Agrawal, Omid Kordestani, David Rosenblatt, Martha Lane Fox, Patrick Pichette, Egon Durban, Fei Tei Li और मिनी अल्मेयू अब Twitter के डायरेक्टर नहीं है। इसके कुछ देर बाद Elon Musk ने ट्वीट किया था, बोर्ड को भंग करने का कदम अस्थायी है। महीनों चली खींचतान के बाद पिछले हफ्ते Elon Musk ने सोशल मीडिया कंपनी Twitter की डील 44 बिलियन में पूरी हो गई थी। टेकओवर के तुरंत बाद Elon Musk ने Twitter पर यह हर जगह अपनी छाप छोड़ने में लगे हैं, जिसे वो महीनों से नीचा दिखा रहे थे।